नमस्ते भारत, आज हम जानेंगे एयरबैग मैकेनिज्म के बारे में। एयरबैग गाड़ी में से कैसे खुलता है, इसके पीछे की पूरी की पूरी साइंस समझेंगे और सीट बेल्ट क्यों लगाते हैं इसके पीछे का भी पूरा साइंटिफिक रीजन जानेंगे। देखा आपने गाड़ी टकराने के बाद एयरबैग कैसे ओपन हुआ और इस सुंदर महिला को भी देखा कैसे ये सीट बेल्ट लगा रही है। चलो अब बात करते हैं, जब गाड़ी बहुत हाई स्पीड में चल रही हो और ये किसी भी पत्थर से या किसी भी चीज से टकरा जाए तो उसकी स्पीड एकदम स्लो हो जाती है, यानी कि वो डीएक्सेलरेट हो जाती है। अब डीएक्सेलरेट होने के दौरान अगर ये सीट बेल्ट ना हो तो अपना शरीर एकदम आगे जाएगा और धच्च से हैंडल में लगेगा या फिर शीशे से बाहर भी निकल सकता है, ठीक है, जिसकी वजह से हमें चोट लग जाएगी या फिर हम ऊपर की तरफ पधार लेंगे, ठीक है। बात ये आती है कि ये सीट बेल्ट लगाने का फायदा क्या है, अपनी अपर बॉडी जो है ये वाला यहां से यहां तक का हिस्सा पूरा का पूरा रेस्ट में आ जाता है। अगर ये हिस्सा रेस्ट में आ जाता है तो गाड़ी अगर टकराएगी तो ये सीट बेल्ट ना अपने इस वाले हिस्से को रोक लेती है, लेकिन अपनी गर्दन और अपना सर ये तो रेस्ट में नहीं आएगा। जब गाड़ी बहुत तेज टकराएगी तो अपना सर ना पेंडुलम यानी कि दोलन की तरह ऐसे आएगा और इसमें टकरा जाएगा हैंडल में, जिसकी वजह से सर में लग जाएगी चोट। अब इंजीनियरों ने सोचा यार इतनी महंगी कोई गाड़ी खरीद रहा है उसको भी हम एक्सीडेंट में झोंक दें, ऐसा तो चलेगा नहीं। फिर उन्होंने कहा कि ऐसा करेंगे, जब भी गाड़ी कभी टकराएगी तो यहां से गुब्बारा निकालेंगे जिसका नाम रख दिया एयरबैग। फिर उस गुब्बारे में सर टकराएगा तो तेज लगेगी नहीं, ठीक है, इस वजह से एयरबैग आया। लेकिन एक और प्रॉब्लम थी, जब गाड़ी बहुत तेज चल रही है, मान लो सौ की स्पीड में चल रही है और किसी से टकरा गई, तो टकराने के बाद ये सीट बेल्ट पर झटका आएगा आगे की तरफ, जिसकी वजह से हमारी छाती में लग सकती है। तो इंजीनियर्स ने क्या किया, यहां पे लगा दिया टॉर्सन बार। टॉर्सन बार क्या करती है, जब गाड़ी बहुत तेज टकराएगी तो टॉर्सन बार ना सीट बेल्ट को धीरे धीरे रिलीज करती रहती है, छोड़ती रहती है, जिससे बैठे हुए ड्राइवर के चोट ना लगे या कोई भी बैठा है उसके चोट ना लगे चेस्ट में, ठीक है। तो आपको यहाँ, यहाँ तक समझ में आया। अब हम समझेंगे पूरा का पूरा एयरबैग का सिस्टम, कैसे एयरबैग गाड़ी में ओपन होता है। तो बिना देरी किए आगे चलते हैं। इधर आप देख रहे होंगे ये फर्स्ट फेलियर अटेम्प्ट है। देखो सबसे पहले एयरबैग ओपन करने के लिए लगाया था ये वाला सिलेंडर, कंप्रेस्ड एयर सिलेंडर बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं? Compressed air cylinder. जब गाड़ी बहुत तेज जाएगी, किसी भी चीज से टकराएगी तो यहां से निकलेगी एयर, ठीक है, और फिर वो एयर क्या करेगी, ओपन कर देगी एयरबैग को। पर ये बिल्कुल फेल अटेम्प्ट रहा, क्योंकि ये दो चीजें नहीं बता पाता था कि क्रैश कब हो रहा है गाड़ी में, उसकी एक तो सही इंफॉर्मेशन नहीं दे पाता था। मान लो क्रैश हो गया <laughs> थोड़ी देर पहले, एयरबैग निकल रहा है पांच मिनट बाद, तो उसका फिर क्या फायदा है ना। तो पहला तो ये था, क्रैश के बारे में सही अंदाजा नहीं लगा पाता था। दूसरा, इस कंप्रेस्ड एयर सिलेंडर में से जब हवा निकलती थी तो वो एकदम सही टाइम पर नहीं निकलती थी, जिसकी वजह से ये स्प्रिंग नहीं दब पाती थी, ठीक है। खैर ये तो फेलियर अटेम्प्ट है, इस पर चर्चा नहीं करेंगे, हम चर्चा करते हैं आगे वाले पे जो कि मेन है।
इंजीनियर्स ने थोड़ा सा दिमाग लगाया और बॉल इन ट्यूब सेंसर नाम की चीज खोजी, उसको गाड़ी में लगाया। बॉल इन ट्यूब सेंसर नाम की जो चीज है ना, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जब गाड़ी बहुत तेज चलती है और किसी भी चीज से टकराती है तो टकराने के बाद होता क्या है, ये जो बॉल लगी रहती है ना इस सेंसर में, ठीक है, टकरा, देखो पहले तो ये मैग्नेट से चिपकी रहती है, ये मैग्नेट की वजह से रेस्ट में है, लेकिन जैसे ये गाड़ी किसी भी चीज से बहुत तेज टकराएगी तो तेज टकराने के बाद क्या, इनर्शिया की वजह से, जड़त्व की वजह से ये बॉल आगे आएगी, आगे आएगी, आगे आएगी और इन दोनों वायर्स से टच हो जाएगी, चिपक जाएगी। अब इन दोनों वायर्स से जैसे ही चिपकेगी, क्योंकि ये इलेक्ट्रिकल कॉन्टेक्ट्स हैं और ये स्टील बॉल है, तो अब सर्किट कंप्लीट हो गया। अब सर्किट कंप्लीट होने की वजह से यहां से जाएंगे इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स, और ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स जाएंगे जाएंगे जाएंगे, कहां तक जाएंगे, इन्फ्लेटर तक जाएंगे। अब बात आती है इस इन्फ्लेटर में क्या होता है साहब। इन्फ्लेटर में क्या है, ये एक तरीके का एयर टाइट सिलेंडर होता है, इसके अंदर, ये स्टीयरिंग के ही अंदर होता है, स्टीयरिंग है ये, स्टीयरिंग के अंदर एयर टाइट सिलेंडर होगा जिसमें सोडियम एजाइड नाम का एक केमिकल होगा। तो ये जो एयरबैग निकलता है ना, वो केमिकल एक्सप्लोजन की वजह से निकलता है, यानी कि एक तरीके का केमिकल बॉम्ब फटता है। तो बताते हैं कैसे फटता है। देखो होता क्या है, जैसे ही यहां से सिग्नल गया तो ये सिग्नल ना पायरोटेक्निक से पास होता है। पायरोटेक्निक का मतलब हो गया ऐसी टेक्निक जिसे ये पता चल जाता है कि अब आग लगानी है। पायरो का मतलब आग होता है, ठीक है, अब आग लगानी है। तो पायरोटेक्निक से जैसे ही पास होगा तो ये 300 डिग्री सेल्सियस पर इग्निशन कर देती है, यानी कि एक चिंगारी पैदा कर देती है, और ये चिंगारी इसके अंदर बसे हुए सोडियम एजाइड में फैल जाती है। और जैसे ही सोडियम एजाइड को चिंगारी महसूस होती है तो 50 ग्राम सोडियम एजाइड अगर होगा तो वो 70 लीटर नाइट्रोजन गैस में कन्वर्ट हो जाएगा। सही समझ रहे हो आप। तो ये 50 ग्राम सोडियम एजाइड 70 लीटर नाइट्रोजन गैस में कन्वर्ट हो जाता है और यही गैस उस गुब्बारे में भर जाती है और वो गुब्बारा एकदम से फूल जाता है। बात समझ में आई आपको? आगे देखो, ये पूरी की पूरी रिएक्शन ऐसे होती है कुछ, जो N A N A three यानी कि सोडियम एजाइड होता है वो दो भागों में टूट जाता है, सोडियम और नाइट्रोजन गैस। अगर मान लो 50 ग्राम सोडियम इस्तेमाल करेंगे तो 70 लीटर गैस प्रोड्यूस होगी। ये पूरा का पूरा जितना भी प्रोसेस है ना ये काम का, ये 30 मिली सेकंड में होता है मात्र। 30 मिली सेकंड में ही एयरबैग खुल जाता है गाड़ी टकराने के बाद। अब अब 1998 में ये चीज सक्सेसफुल लगी इंजीनियर्स को, तो इन्होंने इसको सारी गाड़ियों में इंस्टॉल करना चालू कर दिया और गाड़ियों की बढ़ गई सेल्स, ठीक है, और सेफ्टी फीचर भी मिलने लगा कस्टमर्स को, कस्टमर हो गया खुश। आगे देखो, लेकिन ये जो सोडियम एजाइड है ना, इसमें सोडियम निकलता है तो थोड़ा सा टॉक्सिक हो जाता था मामला, इसीलिए इसमें कैल्शियम सल्फेट ऐड करने लगे और इसकी प्रॉब्लम दूर की। लेकिन 2008 में एक बहुत बड़ी समस्या आई, एक तकाता नाम की कंपनी थी जो कि एयरबैग बनाती थी, अगर हल्का सा भी कोई भी लीकेज रह जाता है गाड़ी में तो सोडियम एजाइड ना मॉइस्चर को बहुत जल्दी एब्जॉर्ब करता है, उसकी वजह से बहुत बड़े बड़े इंसिडेंट होने लगे। मॉइस्चर एब्जॉर्ब करने की वजह से सोडियम एजाइड में जैसे ही नाइट्रोजन गैस बनती है तो नाइट्रोजन गैस की वजह से ये एयरबैग फट जाता है और एयरबैग से फटने की वजह से ये जो छोटे छोटे टुकड़े निकलते हैं ना, बहुत ही ज्यादा हाई स्पीड से बाहर की तरफ निकलते हैं और जब भी ड्राइवर से या फिर बैठे हुए पैसेंजर से टकराते हैं तो उसको घायल कर देते थे। तो इसी वजह से इस तकाता कंपनी को बड़ा नुकसान झेलना पड़ा और ये कंपनी हो गई बंद। इस चीज का सॉल्यूशन आया थोड़े दिन बाद, सोडियम एजाइड की जगह ग्वानियन नाइट्रेट का इस्तेमाल करने लगे। तो यहां से एयरबैग की समस्या तो बिल्कुल दूर हो गई, कोई भी दिक्कत नहीं। अब अगर एयरबैग ओपन होगा तो कस्टमर को कोई भी दिक्कत नहीं होगी, ना ही कोई एक्सप्लोसिव रिएक्शन होगी, ना ही कोई टॉक्सिक पदार्थ निकलेगा जिससे कोई प्रॉब्लम हो, ना ही बैग फटेगा। पर प्रॉब्लम यह थी कि जब भी कभी गाड़ी चलती थी तो वो ये नहीं पता कर पाती थी कि ये टकराव कितना खतरनाक है, क्या ये टकराव यानी कि ये सीवर है, एयरबैग खुलने लायक है कि नहीं। मान लो अगर गड्ढे में से गाड़ी निकल रही है तो भी एयरबैग खुल गया, तो ये बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हुई। इसीलिए कुछ नए सेंसर्स लगाए गए गाड़ी में जिनका नाम था मीम्स सेंसर। ये कैपेसिटेंस बेस्ड सेंसर थे, advance electronical control unit sensor हैं ये। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेंसर ठहरे क्योंकि इन सेंसर्स ने ये बताया कि भाई साहब अगर गाड़ी टकराए तो कितनी टकराए जब बैठे हुए अंदर पैसेंजर्स को एयरबैग की जरूरत पड़े, रिक्वायरमेंट पड़े, क्योंकि एयरबैग बहुत महंगा होता है, पचास साठ हजार का कॉस्ट आता है उसका। अब वो बेवजह खुल जाएगा तो फिर नुकसान तो हो जाएगा ना उसका कस्टमर का। तो फिर इसी वजह से इसमें advanced electronic control unit sensor लगाए गए कि भाई साहब सीवर अटैक पे ही ओपन होना। आगे देखो, wheel speed sensor, gyroscope, brake pressure sensor, electronics control unit, ये सारी चीजें गैस जनरेटर को ये इनपुट देती हैं कि ये अटैक जो है कितना सीवर है, कि ये टकराव जो है कितना सीवर है, क्या यहां पर ये एयरबैग ओपन करना चाहिए या नहीं। अगर ये टकराव बहुत ज्यादा खतरनाक है तो एयरबैग ओपन हो जाता है। हम में टोटल कितना वक्त लगता है और कैसे कैसे ये वक्त लगता है हम जल्दी से जानते हैं। देखो, दो मिली सेकंड में एक्सप्लोसिव को जला देता है, यानी कि जो अंदर पदार्थ है ना उसको जला देता है दो मिली सेकंड में। बीस से तीस मिली सेकंड के अंदर पूरा का पूरा एयरबैग ओपन हो जाता है और ये एयरबैग लगभग सौ मिली सेकंड तक ओपन रहता है, जिससे बैठे हुए पैसेंजर्स एकदम सेफ रहें। अब एक बात बताऊं, ये एयरबैग जब ओपन होता है ना तो तीन सौ बीस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ओपन होता है, यानी कि धच से ओपन होता है। अब धच से ओपन होता है, एक बात बताओ, आप अगर इस कंडीशन में सीट बेल्ट नहीं लगाए होंगे और ये एयरबैग एकदम खुलेगा तो आपके मुंह को ही तोड़ देगा। इसीलिए क्या करना है, सीट बेल्ट लगानी है। क्यों तोड़ देगा मुंह को, सुनो, जब गाड़ी टकराएगी तो आप नीचे ऐसे आओगे, एयरबैग आएगा ऐसे, तो दोनों एक दूसरे के साथ टकराओगे तो मुंह टूट जाएगा, भाई साहब परेशानी हो जाएगी, सर फट जाएगा, ठीक है। इसीलिए जब आप सीट बेल्ट लगाओगे ना तो आप बहुत धीरे धीरे आओगे और ये भी अपनी स्पीड से आएगा, ठीक है, 320 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। लेकिन इतनी स्पीड के आने की वजह से होता क्या है, यहाँ नीचे दो बेंट होल छोड़ दिए जाते हैं, देख रहे होंगे आप, जिससे ये एयरबैग जितनी स्पीड से खुल रहा है ना, धीरे धीरे उसकी स्पीड कम होती रहे। या इन्फ्लेट का मतलब होता है खुलना और डिफ्लेट का मतलब होता है उसकी स्पीड कम होना, ठीक है। अब यहाँ डिफ्लेट होने लगेगा, जैसे ये एयरबैग खुला धीरे धीरे डिफ्लेट होने लगेगा, जिससे इसका सर अगर यहाँ पे लगा है तो वो धीरे धीरे नीचे की तरफ जाए, उसे रिलैक्स फील हो, ऐसा नहीं कि उसे चोट लग गई और ज्यादा इस, इस इसी चक्कर में, ठीक है। तो यहाँ से जैसे ही इस पे प्रेशर पड़ेगा तो एयर यहाँ से बाहर निकलने लग जाएगी, ये डिफ्लेट होने लगेगी। आपको समझ में आ गया होगा। आगे देखो, आजकल की जो गाड़ियां हैं उनमें सिक्स एयरबैग्स की मांग की जा रही है आपके सेफ्टी फीचर्स के लिए, ठीक है। तो सिक्स एयरबैग्स की पोजीशंस देख सकते हो, है ना। एक यहाँ आएगा, एक इस सीट पे आएगा, एक इधर आएगा, तीन इधर, तीन इधर, राइट एंड लेफ्ट साइड में तीन तीन हो जाएंगे, सिक्स एयरबैग्स। ये पूरी एकदम सिक्योर गाड़ी रहेगी, इस वजह से सिक्स एयरबैग्स दिए जा रहे हैं। तो आप लोगों को आज समझ में आ गया होगा कि एयरबैग कितने इंपॉर्टेंट हैं, है ना। कुछ मेरी वीडियोस और पड़ी हुई हैं, होम पर जाकर उनको भी जरूर देखें। जब तक के लिए बाय बाय, टाटा। बहुत ही इंपॉर्टेंट नॉलेज दिए मैंने, उनमें जरूर देखना, ठीक है।